गाईज इस साल की मार्वल की सबसे बड़ी मूवी स्पाइडन में नोवे होम का दूसरा टेलर आ गया है जिसने पूरे इंटरनेट को हिला कर रख दिया है मैं ट्रेलर ब्रेकडाउन तो अप्लोड नहीं कर पाया लेकिन इस वीडियो में इस ट्रेलर में दिखाई गई कुछ मेजर डीटेल्स और कुछ कोशन्स के आंसर्स को एक्स्प्लेइन करूँगा सो वाच इस वीडियो तिल दी एंड तो गईस टॉम होलेंड के स्पाइडर मेन के ओरिजिन के बारे में अभी किसी भी मुवी में नहीं बताया गया था यानि कि पिछले सभी स्पाइडर में की तरह टॉम होलेंड के स्पाइडर मेन को अपनी पावर्स किस तरह मिली थी वो अभी MSU में नहीं बताया गया है क्योंकि ट्रिलर की शुरुवात में Tom Holland का जो वोईस ओवर है उसमें वो MJ को बता रहा है कि जब से मुझे Spider-Man ने काटा है तब से मैं सिर्फ एक हफता ही आम इंसान की जिन्दगी जी पाया हूँ इस लाइन से लग रहा है कि Tom Holland फाइनली मुवी में MJ को अपने ओरिजिन के बारे में बताने वाला है या फिर एक फ्लेश बैक सीन में पीटर के पास्ट के बारे में भी दिखाया जा सकता है Spider-Man का Black Suit आगरी बार हमें Sam Raimi की Spider-Man सीरीज में देखने को मिला था और MCU में बस इसी की कमी थी और फाइनली ये सूट भी हमें देखने को मिली गया लेकिन ये सूट Sam Raimi वाले Black Suit से बिलकुल अलग है ये सूट Magical है जिसमें या तो Dr. Strange अपने Protection Spell का यूज किया है या फिर इसकी Powers को उसने अपने Magic से बढ़ा दिया है जिससे Spider-Man को Multiverse के इन खत्रों से लड़ने में मदद मिलेगी इस ट्रेलर में Dr. Strange का भी Voice Over है जिसमें वो बताना चाहरा है कि सभी Spider-Man विलन्स अपने अपने यूनिवर्स में Spider-Man से लड़ते हुए मारे गए थे और यही उनकी किसमत है इसलिए वो इस Mysterious Box की मदद से उन सभी को उनके Point of Origin पे वापस भेजना चाहेगा लेकिन Rumors के हिसाब से Spider-Man किसी वज़ा से Dr. Strange को ऐसा करने से रोकेगा और उसी वक्त हमें इन दोनों के बीच यह छोटी सी लडाई देखने को मिलेगी यह शोट थोड़ा छोटा था लेकिन उसमें हम किलिरली जेके सिमन्स को देख पाएं जिन्होंने सबसे पहले इस रोल को 2002 की Spider-Man मूवी में प्ले किया था और Spider-Man Far From Home के पोस्ट क्रेडिट सीन्स में भी जेके सिमन्स का कैम्यो था जिन्हें देखकर सभी फैंस बहुत ज्यादा एक्साइडेड हो गए थे इस शॉट में वो अपनी News van के पास दिख रहे हैं जहाँ ऊपर शायद Jamie Foxx के Electro की एंट्री हो रही है अब अगर Electro की बात करें तो इस ट्रेलर में Electro का भी एक किलियर लोक हमें मिल पाया इस मूवी में Electro का लोक उसके Amazing Spider-Man वाले लोक से बिलकुल अलगोने वाला है क्योंकि इस मूवी में उसको अपनी पावर्स इस सूट से मिलेंगी जबकि दी अमेजिंग स्पाइडर में में वो खुदी एक ब्लू कलर की इलेक्टिसिटी में ट्रांस्फर्म हो गया था लेकिन इस मूवी में इलेक्ट्रो को उसके कॉमी बुक वाले लुक के हिसाब से पूरा चेंज कर दिया गया है इस से पहले नोवे होम के टीजर में भी गॉबलिन के पंकिन बॉम को दिखाया गया था जैसे देखकर सभी समझ गई थे कि इस मूवी में हमें ग्रीन गॉबलिन भी देखने को जरूर मिलेगा और अब न्यू ट्रिलर ने गॉबलिन के इस किलियर शॉट से इस चीज को भी कंफर्म कर दिया और साथ ही बेक्गराउंड में आप विलियम डफॉई की इवल आवास को भी सुन सकते हैं जिससे ये बात कंफर्म हो गई कि ये गॉबलिन विलियम डफॉई वाला ही होने वाला है टेलर में एक और सीन है जो बहुत छोटा है लेकिन उसको अगर आप स्लो मोशन में देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि उस सीन में गॉबलिन के गलाइडर को कोई और ही राइट कर रहा है और बहुत सारे ग्रीन बॉब्म्स फेक रहा है ये बंदा कहीं से भी विलियम डॉफवय वाला ग्रीन गॉबलिन नहीं लग रहा और ये जो बॉब्म फेक रहा है उसका शेप भी बिल्कुल डिफरेंट है और इसलिए यहाँ पॉसिबिलिटी क्रियेट हो जाती है एक और नए गॉबलिन की जो हमें The Amazing Spider-Man 2 में दिखाया गया था जहां गॉबलिन विलियम डॉफवय नहीं बलकि Harry Osborne था तो हो सकता है वो वाला गॉबलिन भी हमें इस मूवी में दिखाया जाए क्योंकि अब जब सभी विलन्स आ रहे हैं तो उसको क्यो छोड़ा जाएगा अब अगर टोटल किया जाए तो इस मूवी में हमें टोटल 5 विलन्स देखने को मिलने वाले हैं डॉक्टर ऑक्टोपस, इलेक्टरो, ग्रीन गॉबलिन, सैंड मैन और लिजर्ड लेकिन स्पाइडर मैन की फेमस विलन वाली टीम सिनस्टर 6 बनाने के लिए एक विलन की अभी भी कमी है और मार्वल स्टूडियोस इतने बड़े मौके को नहीं छोड़ेगा और डेफिनिटली इस मूवी में सिनस्टर 6 को जरूर क्रियेट किया जाएगा लेकिन वो सिक्स्थ विलन कौन हो सकता है इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है स्पाइडर मैन की गल्फेंट्स को हम लगबग हर मूवी में गिड़ते हुए देखते आ रहे हैं उनको इतने बार गिराया जाता है कि हर मुवी में स्पाइडर मैन को मेन लड़ाई छोड़कर पहले उन्हें पकड़ना पड़ता है और यही कल्चर इस मुवी में भी फॉलो गिया जाएगा और यहां MJ को Gwen Stacy के स्टाइल में गिरते वे दिखाया गया है Gwen Stacy को तो Andrew Garfield वाला स्पाइडर मैन नहीं बचा पाया था और इस मुवी में भी MJ के सर्वाइवल के कोई चांसिस नहीं है क्योंकि यह मुवी MCU के स्पाइडर मैन की ट्राइलोजी का एंड होगा इस ट्रेलर के क्लोजिंग सीन में एक परपिल एनरजी को सिटी के अराउंड दिखाया गया है जिसे देखकर डॉक्टर स्टेंच कह रहा है कि वो आ रहे हैं और मैं उन्हें नहीं रोक सकता ट्रेलर में स्पैसिफाई नहीं किया गया कि कौन आ रहा है डॉक्टर स्टेंच इन दी मल्टिवर्स ऑफ मैडनेस के लिए है क्योंकि मार्वल स्टूडियोज की अगली मल्टिवर्स वाली मुवी डॉक्टर स्टेंच 2 ही होने वाली है इस ट्रेलर में आपका फेवरेट सीन कौन सा था वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं और जाने से पहले इस वीडियो को लाइक और ऐसी और भी वीडियो उसके लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले बिलते हैं अगली वीडियो में and thanks a lot for watching this वीडियो